हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। आज की इस क्लास में 11 अप्रैल CCC exam में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न हमारे पास भेजे हैं तुषार कौशिक सहारनपुर से और मनीशंकर त्रिपाठी ने। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें प्रश्न भेजे हैं। और आप लोग भी जिनका भी आगे CCC का एग्जाम है अपने प्रश्न हमें अवश्य भेजें। जो भी प्रश्न आपको याद रहें उन्हें आपको भेजना है। प्रश्न आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine four five double two double nine four three six पर, या फिर मेल कर सकते हैं info dot triple C wifi study at Gmail dot com पर। इसके अलावा आप सभी हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर अपने प्रश्न भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम फेसबुक आईडी है CCC WiFi Study. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है और यहाँ पर पूछा गया था आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आप सभी को पता होगा आईएमएफ का फुल फॉर्म हमने कई बार आपको पढ़ाया है अपनी क्लास में, अगर आपने सभी क्लास देखे हैं। क्या होगा इसका फुल फॉर्म सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। और जो साथी क्लास में अभी भी आए हैं आप सबको शेयर करना है ताकि और भी बच्चे इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। आईएमएफ का मतलब क्या होता है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होता है। तो ऑप्शन यहाँ पे पहला हो जाएगा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। सवाल नंबर सेकंड कहता है डिजी लॉकर में कुल स्पेस कितना होता है। अब देखिए डिजी लॉकर से सवाल लगभग हर बार आता है एग्जाम में, जब भी आप एग्जाम देने जाते हैं तो हर महीने एक एग्जाम में प्रश्न पूछा ही जाता है। डिजी लॉकर एक सरकारी एप्लीकेशन है, गवर्नमेंट एप्लीकेशन है, जहां पर आप अपने डॉक्यूमेंट रख सकते हैं और ये वैलिड होते हैं। तो यहाँ पर टोटल स्पेस हमें कितना दिया जाता है वो पूछा है, तो वन जी बी का टोटल स्पेस इसमें वन जी बी का मिलता है। ठीक है, दूसरा अगर आपसे पूछें कि हम डिजी लॉकर में जो है कितने साइज़ की कोई फाइल अपलोड कर सकते हैं, तो अगर अपलोड करने की बात हो कि भाई कितने साइज़ की फ़ाइल को हम अपलोड कर सकते हैं, तो अपलोड साइज़ जो आपका होगा वो कितना होगा, वो ध्यान रखना है आपका टेन एम बी का होगा। दस एम बी तक की फ़ाइल को ही अपलोड किया जा सकता है। और डिजी लॉकर की सभी सर्विस का लाभ लेने के लिए आधार कार्ड जरूरी है, है ना, ये आपका मैंडेटरी है, याद रखना है। अगला सवाल था लॉजिकल एड्रेस को और किस नाम से जाना जाता है। देखिए लॉजिकल एड्रेस जो होता है, इस लॉजिकल एड्रेस को और किस नाम से जानते हैं ये आपसे पूछा गया है। तो इसे फिजिकल एड्रेस कहते हैं, वर्चुअल एड्रेस कहते हैं, लैन एड्रेस कहते हैं, या इसमें से कोई नहीं। चलिए जवाब करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपके स्क्रीन पर, लॉजिकल एड्रेस को और किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है ऑप्शन बी हो जाएगा, इसे वर्चुअल एड्रेस भी कहते हैं। ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा वी करेक्ट, वर्चुअल एड्रेस के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन फोर कहता है कैड की full form computer algorithm design होता है। जो कैड की फुल फॉर्म है वो है कंप्यूटर एल्गोरिदम डिजाइन। अब आप सभी बताएंगे क्या ये सही है, ट्रू फॉल्स में जवाब जवाब देना है आप सभी को। तो इसका मतलब होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन, ना कि एल्गोरिदम। क्या होगा? कंप्यूटर एडेड यहाँ हो जाएगा और डिजाइन आ जाएगा, तो ये आपका फॉल्स हो जाएगा। अगला सवाल पूछा गया था सिम का फुल फॉर्म क्या होता है, बताइए सिम का पूरा नाम क्या होता है? सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, यहाँ पर ऑप्शन पहला ही करेक्ट हो जाएगा, सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल होता है। अगला सवाल था राइटर में कंट्रोल are से लेफ्ट कर सकते हैं। अगर आप Libreoffice Writer की बात करें तो कंट्रोल are से आप लेफ्ट कर सकते हैं। क्या होगा इसमें करेक्ट आंसर? तो ये आपका फॉल्स हो जाएगा। कंट्रोल are से लेफ्ट नहीं करते हैं, कंट्रोल are से राइट करते हैं। अब राइट क्या करते हैं तो राइट अलाइन करते हैं। जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे आपके सामने Libreoffice Writer ओपन हो गया है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर कुछ भी लिखते हैं, जैसे हम यहाँ पर कुछ लिखते हैं, कुछ टाइप करते हैं, हमने यहाँ ट्रिपल सी टाइप किया, अभी आप देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट ये आपका लेफ्ट में अलाइन है। अब हमें इसे राइट में लेकर जाना है तो हम केवल कंट्रोल are दबा सकते हैं। तो जैसे ही कंट्रोल are हमने दबाया तो आपने देखा ये राइट में अलाइन हो गया। कंट्रोल एल दबाते हैं तो लेफ्ट में अलाइन होता है, कंट्रोल are से राइट में होता है, कंट्रोल ई से सेंटर में अलाइन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया था कंट्रोल are से लेफ्ट कर सकते हैं, तो लेफ्ट नहीं कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए क्या होगा, ये आपका फॉल्स हो जाएगा। अगला सवाल है लिनक्स के खोज करता है कौन है लिनक्स के फाउंडर? लिनक्स क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। कैसा है? ओपन सोर्स है, ये भी ध्यान रखना है। लिनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है और इसके खोज करता है लिनस टॉरवाल्ड्स। ऑप्शन नंबर पहला सही जवाब हो जाएगा, लिनस टॉरवाल्ड्स। अगला सवाल था डब्ल्यू एम आई का फुल फॉर्म क्या होता है? डब्ल्यू एम आई का पूरा नाम क्या होता है? इसमें क्या होगा आपका सही जवाब? चलिए डब्ल्यू एम आई का फुल फॉर्म आप सभी बच्चे बताएंगे, जल्दी से बताइए, कमेंट बॉक्स में आंसर लिखें। सही जवाब क्या हो जाएगा? तो सही जवाब यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, Windows management instrumentation. Windows management instrumentation होगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला सवाल था एम एस टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? एम एस टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, बताइए क्या होगा इसमें सही जवाब? एम एस टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है?
ऑप्शन पहला हो जाएगा मल्टीपल स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल, ठीक है, मल्टीपल स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल होता है एमएसटीपी का फुल फॉर्म, ये ध्यान रखना है जिनका भी आगे ट्रिपल सी का एग्जाम होने वाला है। यहाँ पूछा है बैन का फुल फॉर्म क्या होता है, डब्ल्यू ए एन बैन का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए बैन एक नेटवर्क है और इसका पूरा नाम होता है वाइड एरिया नेटवर्क। क्या होगा? Wide area network, option B correct होगा। और बैन का एग्जाम्पल क्या है, तो आपने कहा सर बैन का एग्जाम्पल इंटरनेट होता है, है ना। इंटरनेट किसका एग्जाम्पल है? बैन का एग्जाम्पल है। अगर लैन की बात करते हैं तो लैन का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। लैन का full form local area network होता है। लैन क्या होता है, इसे इथरनेट भी कहा जाता है, इथरनेट भी कहते हैं, ध्यान रखना है। मैन का फुल फॉर्म क्या होता है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है। अगला सवाल था आई एम ई आई का फुल फॉर्म क्या होता है। कई बार आप पढ़ चुके हैं I am E I के बारे में। I am E I का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा है, कई बार पूछते हैं कि I M E I number कितने डिजिट का होता है, तो इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी इसका फुल फॉर्म होता है, इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट। और आइडेंटिटी यहाँ पे लिखा नहीं गया है तो यहाँ ऑप्शन पहला ही करेक्ट हो जाएगा, आइडेंटिटी हो जाएगा, ठीक है। इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी, ये फुल फॉर्म होता है आपका I M E I number का। अगला सवाल था किसके माध्यम से हम सोशल मीडिया पर ट्वीट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है ये, किसके माध्यम से आप सोशल मीडिया पर ट्वीट कर सकते हैं। अगर आप ट्वीट करना चाहते हैं तो किसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, इंस्टाग्राम का, ट्विटर, व्हाट्सएप या नन ऑफ दिस. तो देखिए अगर हम सोशल मीडिया पर ट्वीट करना चाहते हैं तो हमें ट्विटर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ऑप्शन भी हो जाएगा, यानी ट्विटर के थ्रू हम ट्वीट कर सकते हैं। ट्विटर को और किस नाम से जाना जाता है, तो ये भी ध्यान रखना है, इसे माइक्रो ब्लॉगिंग कहा जाता है, ठीक है। ट्विटर को माइक्रो ब्लॉगिंग के नाम से जाना जाता है। दूसरा ध्यान रखना है ट्विटर में लोगो किसका होता है, तो लोगो में लैरी बर्ड नाम का एक पक्षी है, ऑप्शन यहाँ पर ध्यान रखना है, लैरी बर्ड आपका होगा, या फिर केवल वर्ड कई बार देते हैं। पीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है, पीएनजी का पूरा नाम क्या होता है। पीएनजी एक इमेज फाइल है और इसका मतलब पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स होता है। ऑप्शन पहला हो जाएगा पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स होता है, ये पीएनजी का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अगर आपसे पूछें कि जेपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है या जेपीईजी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो जेपीजी का क्या होता है, ज्वाइंट फोटोग्राफिक ग्रुप, और जेपीईजी का क्या होता है, ज्वाइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। तो बस केवल यहाँ एक्सपर्ट बढ़ा देना है आपको, और सेम है ज्वाइंट फोटोग्राफिक ठीक है, और यहाँ हो जाएगा ग्रुप, और इसमें क्या करना, ई में मतलब एक्सपर्ट ऐड हो जाएगा, और ये भी आपका इमेज फाइल फॉर्मेट होता है। अगला सवाल है सारथी, तो सारथी का फुल फॉर्म क्या होता है? सारथी का फुल फॉर्म क्या होता है? ये भी एग्जाम में कई बार पूछते हैं। तो synchronised advance application rail travel help and information, option यहाँ पर आपका बी करेक्ट होगा। एम पासपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? एम पासपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है बताइए। एम पासपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? आंसर होगा option B, ministry of external affairs के द्वारा एम पासपोर्ट जारी किया जाता है। पैन कार्ड नंबर में शुरू में कितने अक्षर होते हैं? अक्षर का मतलब यहाँ लेटर से है, कितने लेटर होते हैं, ठीक है, कितने लेटर होते हैं। अगर हम अल्फ़ाबेट की बात करें तो जो पैन नंबर होता है, जो पैन कार्ड होता है, तो उस पैन कार्ड पर जो लेटर होते हैं शुरू में वो कितने होते हैं। पैन कार्ड नंबर के डिजिट कितने होते हैं टोटल अगर आपसे पूछें तो क्या बताओगे? दस, दस अंकों का पैन नंबर होता है। शुरुआत में पाँच क्या होते हैं? पाँच आपके शुरुआत में लेटर होते हैं। शुरुआत के पाँच लेटर होते हैं, मीन पाँच अल्फ़ाबेट होते हैं, तो ऐसे लिख सकते हैं पाँच अल्फ़ाबेट होते हैं, ठीक है। उसके बाद चार डिजिट होते हैं, यहाँ पर चार डिजिट होते हैं और एक अल्फ़ाबेट और होता है, कुल मिलाकर के दस आपके डिजिट होते हैं। इस प्रकार से फॉर्मेट होता है आपके पैन नंबर का। टोटल पाँच अल्फ़ाबेट पहले कोई भी हो सकते हैं, चार डिजिट कोई भी हो सकते हैं और लास्ट में एक अल्फ़ाबेट कोई भी हो सकता है। Libreoffice Writer के ड्रॉप डाउन मेनू में फॉन्ट साइज होता है। अब इसमें से आपको ये देखना है, ये प्रीवियस एग्जाम में भी पूछा गया था, मीन पिछले एग्जाम में भी पूछा गया था जो पिछले मंथ में एग्जाम हुआ था। तो Libreoffice Writer के ड्रॉप डाउन मेनू में फॉन्ट साइज कितना होता है। अब अगर आप ड्रॉप डाउन मेनू को चेक करेंगे तो वहाँ पर फॉन्ट साइज होता है कितना, देखो 28 यहाँ दिया गया है, 29 दिया गया है, 31 दिया गया है और 35 दिया गया है। अब एक इसमें से है जो कि फॉन्ट साइज होता है, बाकी नहीं होते हैं। तो यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएगा वो पहला हो जाएगा 28, ये वाला होता है। 29, 31, 35 नहीं होता है। चलिए हम आपको यहाँ पर दिखाते भी हैं, आप आ जाइए Libreoffice में और यहाँ फॉन्ट साइज में आ जाओ। तो 6 से शुरुआत होती है, कम से कम आपका 6 होता है, फिर 7, 8, 9, 10 ऐसे यहाँ पे दिया गया है। देखिए 28 दिया गया है बट 30 और 29 भी नहीं है, 30 नहीं है, 31 भी यहाँ पर नहीं दिया गया है, ठीक है, और 35 भी यहाँ पे नहीं दिया गया है। आप 35 को भी चेक कर सकते हैं। 30, यहाँ पे देखिए 32 के बाद में 36 आ गया सीधे, 35 भी यहाँ पे नहीं दिया गया है, ठीक है। तो इसमें 28 होता है, बाकी ये तीनों नहीं होते हैं। अगला सवाल था पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है। तो पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है बताओ। पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट क्या हो जाएगा? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट हो जाएगा पीडीएफ का फुल फॉर्म।
Libreoffice से बाहर, यहाँ लिखा है बाहर, ठीक है, ध्यान रखना है, बाहर निकलने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करते हैं? आप Libreoffice से बाहर जाना चाहते हैं, मीन आप Libreoffice को क्लोज करना चाहते हैं, तो control H, control Q, control R, control N में से क्या दबाओगे ताकि Libreoffice आपका क्लोज हो जाए? तो इसके लिए कंट्रोल क्यू आपको दबाना पड़ेगा। देखो जैसे यहाँ Libreoffice आपका है, अब ये Writer ओपन है, लेकिन हम अगर कंट्रोल क्यू दबाएंगे तो ये क्लोज हो जाएगा, यानी बंद हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम कंट्रोल डब्ल्यू दबाएंगे तो केवल हमारा Writer ही बंद होगा। पहले हम कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करते हैं, तो जैसे ही यहाँ पे आप कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करोगे, ये सेव के लिए बोला है, don't save कर देते हैं, तो ये Writer हमारा क्लोज हो गया। लेकिन अभी Libreoffice आप देख सकते हैं ओपन है, तो इसको बंद करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल क्यू दबाना पड़ेगा और Libreoffice बंद हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं बंद हो गया है। तो कंट्रोल क्यू से हम बाहर जा सकते हैं Libreoffice से। अगला सवाल है, मैक एड्रेस केवल न्यूमेरिक होता है। जो मैक एड्रेस होता है, अब मैक का फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं एग्जाम में, तो मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है, कह रहे हैं न्यूमेरिक होता है। तो यहाँ पर मैक एड्रेस केवल न्यूमेरिक होता है, क्या इसका आंसर होगा? देखिए मैक का full form media access control होता है और मैक एड्रेस केवल न्यूमेरिक होता है, तो ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि मैक एड्रेस में अल्फ़ाबेट भी होते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर न्यूमेरिक वैल्यू भी होती है और अल्फ़ाबेट भी होते हैं, ध्यान रखना है, तो इसलिए ये फॉल्स है आपका ऑप्शन भी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और आज का क्लास भी यहीं तक रहेगा। आज हमारे पास 20 प्रश्न आए थे जो बच्चों के द्वारा भेजे गए थे और जिनका कल एग्जाम है। आप सभी को हमारी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूँ आप सबका पेपर बहुत अच्छा होगा। जो भी प्रश्न आपको याद रहें, प्रश्न आप हमें अवश्य भेजें। Nine four five double two double nine four six पर आप हमें अपने प्रश्न भेज सकते हैं, या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर भी भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है triple C wifi study, या फिर आप हमें फेसबुक पर भी अपने प्रश्न भेज सकते हैं, ठीक है। और जिन बच्चों ने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है, ट्विटर पर फॉलो नहीं किया है, तो आप सभी फॉलो कर लीजिएगा। आईडी सभी के है triple C wifi study, ठीक है। तो इस सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। चलिए आज का क्लास बस यहीं तक। इस क्लास का पीडीएफ भी आप सबके लिए अवेलेबल हो जाएगा, तो अभी कुछ समय के बाद में आपके टेलीग्राम पर आज की क्लास का पीडीएफ आ जाएगा, ओके। तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आज का क्लास बस यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट।